नमस्कार दोस्तों, आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं ये खुब सुरस सा डिजाइन लाए हूँ जो देखने में जितना ही सुन्दर है, बनाने में उतना ही आसान इसे बनाने के लिए हमें और नमबर में कोई भी फंदे लेने होंगे जैसे 21, 51, 70, इस तरह दो से न कटने वाले कोई भी फंदे हम ले लेंगे डिजाइन बताने से पहले आप से अन्रोध है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो क्रिपिया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेजे ताकि आने वाले वीडियो का नौटिफिकेशन आपको मिलता रहा है मैं डिजाइन इसी के उपर बना रही हूँ आप इसे पहली लाइन समझे तो बॉर्डर बनाने के बाद पहली लाइन में हम सभी फंदे सीधे बना लेंगे तो पहली लाइन में सभी फंदे सीधे बन लिये गए हैं अब ये डिजाइन का दूसरा लाइन है और रॉंग साइट तो रॉंग साइट से सभी फंदे दूसरी लाइन में सभी फंदे उल्टे बना लेंगे दूसरी लाइन में हमने सभी फंदे उल्टे बना लिये तो तीसरी लाइन में भी हम सभी फंदे सीधे ही बनाएंगे तो पहली लाइन में हमने सभी फंदे सीधे बुने दूसरी लाइन में सभी फंदे उल्टे बुने और तीसरी लाइन में हमने सभी फंदे सीधे बुने तो इस तरह हमारा तीन लाइन कम्प्लीट हो गया है अब ये डिजाइन का चौथा लाइन है और ये मेन लाइन है तो इसमें गृप्या ध्यान देजेगा पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे उनको दूसरी और करेंगे अब देखिए ये फंदा उल्टा है तो इस फंदे के नीचे हम स्लिप डालेंगे देखिए ये जो छेट दिखाई दे रहा है हमें यहाँ स्लिप डालने है और सीधा बुन लेना है अब उनको अपनी योर करेंगे अगला फंदा उल्टा उनको दूसरी और अब देखिए ये उल्टा फंदा है इसके नीचे यहां छेद पे हम स्लाई डालेंगे और इसे सीधा बुनेंगे अब उनको अपनी ओर करेंगे अगले फंदे को उल्टा उन दूसरी ओर एक लाइन नीचे देखिए यहां स्लाई डालके हम इसे सीधा बुनेंगे उनको अपनी ओर करेंगे और दूसरे फंदे को नार्मली उल्टा एक फंदे को सीधा बुनना है लेकिन एक लाइन नीचे से सीधा बुनेंगे और दूसरे फंदे को उल्टा बुनेंगे एक फंदा सीधा, एक लाइन नीचे से और दूसरा फंदा उल्टा तो इस तरह एक फंदा सीधा और अगले फंदे को उल्टा बुनते हुए हमने चौथा लाइन कम्प्रीट कर लिया तो चार लाइन का ये रिपीटेड डिजाइन है अब फिर पांचवे लाइन से हमारा पहला लाइन शुरू हो जाएगा यानि सभी फंदे सीधे दूसरे लाइन में छटे लाइन में सभी फंदे उल्टे सातवे लाइन में सभी फंदे सीधे और आठवे लाइन में फिर हम अपना चौथाल लाइन दूराएंगे तो देखिए फ्रांस चार लाइन का ये रिपीटेड डिजाइन है और डिजाइन आपके सामने है तो सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा इसे आप जैन स्वेटर में डालिए लेडी स्वेटर में डालिए बच्चों के स्वेटर में डालिए इस सब में समान रूप से सुन्दर लेगा तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है आशा है आपको पसंद आया होगा तो यदि आपको डिजाइन अच्छा लगा हो तो क्रिप्याई से लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें